कि दो होगो हो प्वाइब एक आज हम बात करने वाले कि जो यहाँ पर हमने मलोमिल कीन किया पहले मोनोमियल से पॉलिडूमियल का मलिडूमियल के किया क्या हम पॉलिडूमियल का कर सकते हैं यास obviously कर सकते हैं, तो कैसे होगा, क्या होगा उसमें, जानते हैं अभी, तो कि यहाँ पे सबसे छोटे वाले polynomial, यानि कि binomial का multiplication binomial के साथ करते हैं, और देखते हैं कि वो यहाँ पे multiplication कैसे apply होगा, तो अभी यहाँ पे देखो, तो पहले तो हमें दो example चाहिए होंगे, तो आपके समख सी example आ गए दो, क्या है यहाँ पे, 2x plus 3 multiply by 4x plus 6, तो अभी यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे binomial आपको दीख रहे, तो उनका multiplication करना है, तो अभी कैसे कर पाएंगे, तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या धान में लेना होगा, तो कि यहाँ पे दोनों ही binomial है, दोनों ही binomial में हमें किसी एक binomial को select करना होगा, जैसे कि यहाँ फर्स्ट वाला जो binomial है, 2x plus 3, उसको हम select कर लेते, तो अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, तो कि यह जो 2x plus 3 है, उसमें यह जो पहला 2x जो है, वो एक बार क्या किस से multiply होगा, second वाला binomial यानि कि 4x plus 6 है, और 2x plus 3 है यानि कि plus का sign यहाँ पे आ जाएगा, फिर यहाँ पे 3 जो है, 3 number, वो किस से multiply होगा, 4x plus 6 है, तो अभी यहाँ पे आप देखो, तो यह जो plus sign है ना, plus sign, उसके left hand side में और right hand side में, आप क्या देख पा रहे होंगे, आप बोलो कि सर, सिंबल सा multiplication नहीं देख रहा है, पर करध्यान से थोड़ा देखोगे, तो आपको यहाँ पे देख पा रहे होगा, यह अभी यह क्या हो गया, तो कि एक monomial का multiplication एक binomial से है, और again यहाँ पे right hand side देखो, तो कि एक monomial का multiplication binomial के साथ है, और मैं आपको यह बोलो, कि आप लोगों ने यह monomial और binomial का multiplication तो सिखा हुआ है, यस, तो यहाँ पे आप लोगों ने पहले, इसके पहले वाले वीडियो में देखा था, कि monomial का multiplication अगर binomial से करना हो, तो कैसे हो पाएगा, तो कुछ इस तरह से यहाँ पे हो जाएगा यह, तो अभी यहाँ पे आप देखो, तो यह जो आंसर आपको दिख रहा है, वो हमने यहाँ पे क्या किया है, तो कि plus के left hand side वाले जो multiplication है, उसका यहाँ पे यह answer है, पहले दो step और positive sign के right hand side वाले, जो भी यहाँ पे monomial से binomial का multiplication हो, यहाँ पे right hand side में यह दिख रहा है, अभी यहाँ पे देखो, तो दो ऐसे यहाँ पे term से, जिनका हम यहाँ पे addition कर सकते हैं, कौन से दो term, तो कि यह जो 12x और 12x दिख रहा है, उनका addition हम यहाँ पे easily कर सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे 12x प्लस 12x हो जाएगा, और यहाँ पे उसका answer क्या हो जाएगा, 24x हो जाएगा, नहीं कि 24x square, क्योंकि यहाँ पे हम addition apply कर रहे हैं, यहाँ कि 12 प्लस 12, 24, और x जो coefficient है, उनका यहाँ पे addition किया है, और जो यह variable x उनको तो as a t c लिखने का है, याने कि हमारा यहाँ पे final answer क्या होगा, दो bonomial का multiplication का, 8x square प्लस 24x प्लस 18, तो यहाँ पे हमने क्या किया, कि 2 binomial का multiplication यहाँ पे किया, और आपको पता चल गया कि यहाँ पे 2 binomial का multiplication कैसे किया, हमने अभी आपको बोला जाए कि यह तो बाइनोमियल से बाइनोमियल का मल्टिप्लिकिशन कर सकते हैं यहां पर बाइनोमियल का मल्टिप्लिकिशन कर सकते हैं तो यहां पर बाइनोमियल का मल्टिप्लिकिशन वो एक trinomial है, अब यहां पर binomial का multiplication trinomial से करना है, तो यहां पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, तो कि जैसे हमने binomial में किया था, यहां पर a plus 7 जो है उसको यहां पर select कर लेतें, और यह जो trinomial है, उसके साथ individually multiply करेंगे, जैसे कि यहां पर a जो है, उसका multiplication एक बार trinomial से होगा, और यह और 7 के बीच में प्लस का sign है, तो यहाँ पे प्लस का sign लिख देंगे, और फिर यह जो 7 है, उसका multiplication trinomial से होगा, तो अभी यहाँ पर आप देखो, तो यह तो आप लोग बोलोगी कि positive के left hand side and right hand side वाला जो multiplication है, वो तो हमने किया हुआ है, यस, obviously, आप लोगों ने ये last वाली वीडियो में यहाँ पर किया था, कि monomial का multiplication trinomial से किया था, तो वहाँ पर आप लोगों ने क्या काम किया था, याद करो, और यहाँ पर यह दोनों का multiplication कर दो, तो अगर यहाँ पर multiplication हम करते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि left hand side right left hand side positive sign के यहाँ पे कुछ इस तरह से हमें multiplication मिलेगा और right hand side में देखो तो हमें यहाँ पे कुछ इस तरह से multiplication मिल रहा है अभी यहाँ पे देखो तो हमें हमें यहाँ पे क्या करना है करना है तो वैसे कहीं पर A² दीख रहा है कि क्या हम हम यहां पर एडिशन कर सकते हैं दूनों का अभ्यस्ती कर सकते हैं क्योंकि यहां पर variable equal है, यानि कि a square, a square variable same दिख रहे हैं, यानि कि यहां पर हम 7 and 3 का addition कर देंगे, यानि कि 10 a square हो जाएगा यह, अब भी यहां पर देखो, तो जैसे हम addition में यहां पर साथ में ले आते हैं, same variable को, यानि कि यहां पर a square, a square वाले same आ गए, और यह 5a and 21a भी same आ र जाएगा, यानि कि 26a हो गया, तो यहां पर हमने यह जो binomial and trinomial का multiplication अप्लाई करते हैं, तो हमारे यहां पर final answer क्या मिलेगा, 1 cube plus 10a square plus 26a plus 35, तो यहां पर आप लोगों ने सीखा कि binomial से trinomial का multiplication कैसे होगा, तो अभी आपको कोई भी binomial and trinomial दिया गया हो, तो आप easily उसका multiplication अ तो यहां पर हम लोगों ने एक polynomial का multiplication दूसरे polynomial से कैसे करना है, वो सीख लिया, तो अभी यहां पर हम इतना ही करने वाले हैं, जैसे कि यहां पर हमने multiplication सीख लिया, addition and subtraction भी सीख लिया, algebraic expressions के वीच में, अभी हमने बात किया था कि algebraic expressions में कुछ identities आती है, तो identities क्या है, कैसे य यूज कैसे करने वाले, वो जानने के लिए जुड़े रहे हैं हमारे साथ, थेंक्यू